नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं the MoraL education. आज हम देखने जा रहे हैं हिंदी के एमसीक्यू को। हिंदी के वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के लिए जो भी जिस भी पेपर में हिंदी आती है उसमें यह महत्वपूर्ण साबित हो गए, ठीक है ना। अभी जैसे पटवारी की चल रही है तो उसके लिए ये अति महत्वपूर्ण साबित है, बहुत मोस्ट है, वेरी मोस्ट है। आगे हम प्रश्न देखते हैं। छब्बीस, आंख का तत्सम रूप होगा। जो आंख शब्द है उसका तत्सम रूप क्या होगा, ठीक है ना। तो इसका तत्सम रूप होगा अक्षी, ये वाला सही आंसर हो जाएगा। जो शब्द संस्कृत भाषा से संस्कृत भाषा से सीधे हिंदी में आ गए हैं उन्हें कहते हैं अपन तत्सम शब्द कहते हैं। जैसे हैं आपका दुग्ध है, ठीक है ना, मयूर है, कर्पूर्ण है आदि शब्द। प्रश्न क्रमांक नेक्स्ट देखते हैं। प्रश्न क्रमांक अगला है, पानी का उचित अनेकार्थी युग्म है। उत्तर है जल पत्ता या फिर चमक पत्ता या फिर जल चमक या फिर इज्जत या फिर आनंद। इसका सही आंसर हो जाएगा आपका जल चमक, सी वाला सही आंसर। पानी का उचित अनेकार्थी सब युग्म होगा क्योंकि जल चमक अनेकार्थी वे शब्द होते हैं जिनके अनेक अर्थ होते हैं, उन्हें अनेकार्थी कहते हैं, ठीक है ना। तो इसके लिए ये सी सही होगा। प्रश्न क्रमांक 28 है आपका, पुस्तक का बहुवचन होगा। पुस्तकें, पुस्तकों, पुस्तकें या पुस्तकाओं, ये आपका शुद्ध शब्द में भी पूछा जा सकता है। इसका सही आंसर हो जाएगा पुस्तकें, पुस्तकें सही होगा, ठीक है ना। प्रश्न क्रमांक अगला है, सन्यासी शब्द में किस प्रकार की अशुद्धि है। ये जो शब्द लिखा है आपका सन्यासी, इसमें किस प्रकार की अशुद्धि है। तो इसमें जो अशुद्धि है, सन्यासी शब्द में अनुस्वर संबंधी अशुद्धि है। सन्यासी में बिंदु, चंद्र बिंदु या अंतिम अनुनासिक वर्ण परिवर्तन में अशुद्ध होता है। इसका सही आंसर हो जाएगा अनुस्वर संबंधी। ये इसका एक मिनट थोड़ा सा सेट और कर लेते हैं हम, ठीक है ना, सॉरी, तो आपका हो जाएगा सी वाला सही। प्रश्न क्रमांक अगला है तीसवा है प्रश्न क्रमांक, ठीक है ना। प्रश्न इसमें 200 क्वेश्चन आना है पूरे प्रश्न, ठीक है ना, 200 क्वेश्चन आना है। थोड़ी सी और सेट कर लेते हैं, थोड़ा दिख नहीं रहा है, ठीक है ना। इसमें 200 क्वेश्चन आते हैं तो 25-25 नंबर के सेट हैं। 25 नंबर का हम अलग-अलग कर रहे हैं, विज्ञान की क्लास अलग है, ठीक है ना, हिंदी की अलग है, ऐसे ही क्लास चल रही है, इसलिए यह 25 से शुरू होता है। तो इसका है, तुमने पत्र पा, तुमने पत्र तक नहीं लिखा, इस वाक्य में उचित निपात के का चयन कीजिए। क्या हो जाएगा? पत्र तक नहीं या फिर लिखा, ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, ठीक है ना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा तक, ठीक है। तुमने पत्र तक नहीं लिखा में शब्द में निपात शब्द कौन सा है? तक है। तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक प्रश्न क्रमांक इकतीस है। प्रश्न क्रमांक अपन इकतीस देते हैं, पुत्र का पर्यायवाची निम्नलिखित में से कौन सा है? तनय, ताने, तान्या या फिर तनाया। इसका सही आंसर हो जाएगा आपका पुत्र का जो पर्यायवाची शब्द है वो कौन सा है? ये है तनय, ये वाला सही है। और जैसे पुत्र के जो पर्यायवाची शब्दों में है, पूत है, औलाद है, औलाद के बाद लड़का है, ठीक है ना, बेटा है, बालक है, बालक के बाद लाल भी होता है इसका, लाल के बाद है, ठीक है ना, वत्स भी होता है और आपका सुत भी होता है, सुबत भी होता है, ठीक है ना। ये आपके पर्यायवाची होते हैं, लेकिन इसका ये वाला सही हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक बत्तीस है, जिसके पास पार देखा ना जा सके, जिसके पार देखा ना जा सके उसके लिए एक शब्द में से कौन सा है? ठीक है ना, अपारदर्शी, ठीक है ना। <clears throat> अगला है अपदासी, अगला है अपरदर्शी, इसमें बड़ा पा इसमें छोटा पा, अपदर्शी या फिर सॉरी अपदर्शी। इसका सही आंसर हो जाएगा आपका अपारदर्शी। जिसके आर पार ना दे, देखा जा सके उसे क्या कहते हैं? अपारदर्शी। प्रश्न क्रमांक बत्तीस का ए सही है। नेक्स्ट देखते हैं प्रश्न क्रमांक तैतीस है, चंद्रोदय का संधि विच्छेद में निम्न में से कौन सा कौन सा है? तो <clears throat> चंद्रोदय, चंद्र उदय, चंद्र उदय और चंद्र उदय, इसमें बड़ा ऊ है, उदय है, ये उदय है, सब में थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है, ठीक है ना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा चंद्र धन उदय। ये चंद्र में रा लगा है, इसमें रा नहीं लगा है, ऐसे देखना है आपको। इसमें दया अकेला लिखा है, उदय नहीं लिखा है, इसमें बड़ा ऊ है, इसमें छोटा ऊ है, इसमें छोटा ऊ है। तो चंद्र धन उदय डी वाला सही आंसर हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक चौंतीस है, अनाथ का विलोम शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है? सुनाथ, सनत, सनाथ, अरनाथ या फिर सरनाथ। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सनाथ। अनाथ का क्या हो जाएगा? सनाथ, विलोम शब्द।
प्रश्न क्रमांक पैंतीस है, पाप का विलोम शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है? पाप का पुण्य हो जाएगा, ठीक है ना, पुण्य, पापी या फिर पन्या। तो इसका सही अर्थ हो जाएगा आपका ए वाला पुण्य। पाप का क्या होगा? पुण्य। प्रश्न क्रमांक अगला देखते हैं, अगला देखते हैं ई, प्रत्यय से बना शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है? त्यागी, ईख, ईश या फिर ईश्वर। इसका है आपका त्यागी, क्योंकि इसमें तो कुछ लगा ही नहीं है। जैसे जो खा होता है ना, इसमें ऐसे लिखा जाता है, खा प्लस आ होता है, सब में आ लगा रहता है जिसमें, ठीक है ना, सा प्लस आ होता है, ये ऐसे हलंत लगा होता है, रा और आ होता है, रा आ। तो त्यागी में गा, सॉरी गा प्लस ई है, तो ये त्यागी ए वाला सही हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक सैंतीस है, रोग पीड़ित शब्द में निम्नलिखित में से कौन सा समास है? कर्मधारय समास है, द्विगु समास है, तत्पुरुष समास है या फिर बहुव्रीहि समास है। इसका सही हो जाएगा तत्पुरुष समास। रोग पीड़ित शब्द का समास विग्रह रोग से पीड़ित, क्या होगा इसका? रोग से पीड़ित होगा, इसलिए इसमें तत्पुरुष समास होगा। जिस समास में दूसरा पद उत्तर पद प्रधान होता है, ठीक है ना, वो कौन सा होता है? आपका तत्पुरुष समास होता है। तो सी वाला सही आंसर है। प्रश्न क्रमांक अड़तीस देखते हैं, कान भरना मुहावरे का अर्थ निम्नलिखित में से कौन सा होगा? ये आप ये ना समझें कि ये सरल हैं, सरल ही वहां पर गलत हो जाते हैं। तो देखते हैं प्रश्न क्रमांक अड़तीस का ए वाला पीठ पीछे शिकायत करना, बी वाला है ध्यान रखना, नेक्स्ट है आपका कान में गंदगी भरना, या फिर डी वाला है कान में फुसफुसाना। इसका सही आंसर हो जाएगा आपका पीठ पीछे शिकायत करना, ए वाला सही आंसर। प्रश्न क्रमांक उनतालीस देखते हैं, नीम हकीम खतरे जान लोकोक्तिया का अर्थ होगा आपका नीम का पत्ता बचाना, नीम के हकीम करना, या फिर खतरनाक चीजें, या अल्प ज्ञान, ठीक है ना, भयंकर होता है। इसका सही आंसर हो जाएगा आपका डी वाला, अल्प ज्ञान भयंकर होता है। नीम हकीम खतरे जान, जिसके लिए अल्प ज्ञान है उससे आपको खतरा ही बना रहता है। तो डी वाला सही है। प्रश्न क्रमांक अगला देखते हैं हम, प्रश्न क्रमांक एक मिनट रुकते हैं, एक मिनट रुके आप। कहानी।
अब देखते हैं प्रश्न क्रमांक चालीस है। बुंदेले हर बोलों के मुख हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। थी। इन पंक्तियों में निम्नलिखित में से कौन सा रस है? ये तो आप सभी लोग जानते हैं, ठीक है ना। तो इसमें कौन सा रस है? बीभत्स है, शांत है, शक्ति है या फिर वीर है। डी सही आंसर वीर रस है। प्रश्न क्रमांक अगला देखते हैं। जो रहीम गति द्वीप की कुल कपूत की सोए, बारे उजियारो करे बढ़े अंधियारो होए। इससे पूछ रहे हैं जो रहीम गति द्वीप की, जो दीपक की गति है वही कपूत की भी होती है, वही कपूत की होती है। बाहर तो उजियारा करता है और इस खुद में घर में अंधेरा कर लेता है। इसमें कौन सा अलंकार है? इसका आंसर देखते हैं अपन, ठीक है ना। रूपक अलंकार, संदेह अलंकार, श्लेष अलंकार या फिर उत्प्रेक्षा अलंकार। तो इसमें सही आंसर हो जाएगा आपका श्लेष, चिपका हुआ है श्लेष। प्रश्न क्रमांक बयालीस है, कवि का स्त्रीलिंग रूप बताइए। कवि का हो जाएगा कवियत्री, कवियति, कवियत्री या फिर कवियति। इसमें वह होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका कवि शब्द का सही आंसर हो जाएगा आपका कवि यत्री, सॉरी कवि नहीं, ये वाला नहीं होगा, यहाँ पे कवि यत्री होगा, हम लिखे देते हैं यहाँ पे थोड़ी मिस्टेक हो गई टाइपिंग, ठीक है ना। कवि यत्री, कवि यत्री हो जाएगा, ठीक है ना। इस पे या इस पे एक मात्रा होगी, तो अगर इस पे मात्रा लिखते हैं तो डी वाला सही हो जाएगा आपका, कवि यत्री ऐसा लिखा जाता है कवि का। प्रश्न क्रमांक आपका तैतालीस है, विकल्प में से दी गई पंक्तियों में से उपमा अलंकार के उदाहरण बताइए। ये वाला है, नाथ सकल सुख साथ तुम्हारो, आगे है वह दीप शिखा सी शांत भाव में लीन है। नेक्स्ट है लो यह, ठीक है, तलिका भी भर गई मधु मुकुट नवल रस गागरी। और नेक्स्ट वाला है देख लो साकेत नगरी है, यह स्वर्ण से मिलने गगन में जा रही है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका बी वाला, यह दीप शिखा सी शांत भाव में लीन है। निम्नलिखित में पंक्तियों में उपमा अलंकार किसमें है? ठीक है ना। तो यह दीप शिखासी, इसमें आपको उपमा दी गई है, यह किस प्रकार की है? दीप शिखासी, तो इसका बी सही हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक चवालीस है।
संचारी भाव की कुल संख्या होती है, कितनी होती है? तीस, इकतीस, बत्तीस या फिर तैतीस। तो इसकी होती है तैतीस। संचारी भाव की कितनी संख्या होती है? तैतीस। डी सही आंसर। प्रश्न क्रमांक लास्ट और पैंतालीस में हम देखते हैं, ठीक है ना। एक मिनट थोड़ा सा सेटिंग में डिस्टर्ब हो गई है, एक मिनट हम देखते हैं। ठीक है, ये रही आपकी। अथाय में प्रयुक्त उपसर्ग बताइए। अथाय में कौन सा हो जाएगा? आ होगा, ए होगा, हा होगा या फिर थाय होगा, ठीक है ना। तो इसमें कौन सा होगा? आ। उप का मतलब होता है उपसर्ग, यानी जो आगे लगा रहता है, ठीक है ना। जैसे प्रधान और उप प्रधान, उप प्रधान, उप प्रधान छोटा होता है ना, ऐसे ही जो शब्द आगे लगा रहता है उसे कहते हैं, ठीक है ना, उपसर्ग। तो इसमें क्या लगा है? था में आ लगा है, ये सही आंसर है, ठीक है ना। एक मिनट छोटा कर लें, थोड़ी सेटिंग में डिस्टर्ब हो गई है शायद। अब हम देखते हैं इसमें पैरा आने की भी संभावना है, ठीक है ना। तो जो छियालीस से पचास प्रश्न हैं ये आपको इस पैरा में से मिलेंगे। पैरा हम पढ़ने जा रहे हैं। भारत अभी भी एक विकासशील देश ही है और अन्य अनेक देशों की तरह यह भी अनेक, ठीक है ना, पर्यावरणीय मुद्राओं में अटका हुआ है। निर्धनता चिंता का एक प्रमुख क्षेत्र बना हुआ है और अपात्र साफ सफाई और स्वच्छ पेयजल सहित अनेक समस्याएं परेशानियों का सबब बनी हुई हैं। जनसंख्या की उच्च वृद्धि पर प्राकृतिक संसाधनों का क्षरण और नवीनीकरण करने की कोशिश में है। दूसरी ओर आर्थिक विकास और तकनीकी तकनीकी तरक्की भी प्रक्रिया संसाधनों की भीतर दोहन दोहन कर रही है, जिसका नतीजा यह हुआ है कि वायु, जल और नाभिकीय प्रदूषण बढ़ रहा है। भारत सरकार प्रमुख पर्यावरणीय मुद्रा और मुद्दों मुद्दों पर ध्यान दे रही है और इस चिंताजनक स्थिति से निपटने के लिए अनेक पर्यावरणीय नीति बना रही है, परंतु इनको सही मायनों में चरितार्थ करने के लिए तभी काफी कुछ करना होगा। प्रमुख।
प्रमुख पर्यावरणीय समस्या जलवायु परिवर्तन, प्राकृतिक आपदाएँ, मिट्टी, भूमि, ठीक है ना, जैव विविधता और ह्रास जलवायु, जल प्रदूषण से सभी जीवंत पर्यावरणीय की संतुलन को विचारण किया रह, जा रहा है। यह अनुभव रहा है कि मानव का शांतिपूर्ण अस्तित्व अब तक दिवा स्वप्न भर रहा है। आपदाओं का संभावित परिदृश्य हमारे अस्तित्व और धरती माँ के लिए खतरे की लपटती हुई तलवारें बन रही हैं। इसलिए यह इसलिए हो रहा है कि हम पंच पंचतंत्र वायु, जल, पृथ्वी, अग्नि और भूमि के बीच, ठीक है ना, सह अस्तित्व और संतुलन की कुंजी को खो चुके हैं। यदि पंचतंत्र के सभी संतुलन या समावेशक नहीं रहेगा तो हमारा अस्तित्व खतरे में पड़ जाएगा। पंचतंत्र में कुछ परिवर्तन विचलन के कारण ही प्राकृतिक आपदाएँ घट रही हैं। पिछले पंद्रह वर्षों में चक्रवात, वायु, सूखा, बर्फीले तूफान, गर्मी, शीतलहर की आवृत्तियाँ और ठीक है ना, उग्रता काफी बढ़ गई है। यह केवल भारत ही नहीं वरन पूरे विश्व में हो रहा है। ती, तीस वर्ष पूर्व आधी दुनिया घोर गरीबी में रहती थी। डेढ़ अमेरिका डॉलर प्रतिदिन की आय के गरीब की संख्या पहले ही आधी रह गई है। तकनीकी आविष्कार और संस्थागत सुधारों के कारण प्रगति के बावजूद विशेषकर मध्यम आय वाले देशों में लोगों की आवश्यकताएँ काफी बढ़ गई हैं। अनेक देशों में प्रति व्यक्ति आय पहले से दोगुनी हो गई है, फिर भी भूखे लोगों की संख्या में वह हाथ बेतहाशा वृद्धि हो रही है। वर्ष 2010 में ऐसे लोगों की समस्या एक अरब से ऊपर चली गई थी। इतने लोगों के भूख और गरीबी से ग्रस्त होने के कारण आर्थिक विकास और गरीबी मिटाना विकासशील देशों की पहली प्राथमिकता बनी हुई है। भारत भी इन्हीं देशों में से एक है। हमने पैरा पढ़ा, अब हम देखते हैं प्रश्न क्रमांक छियालीस, विकासशील देशों की पहली प्राथमिकता क्या है? पहली प्राथमिकता क्या है?
आर्थिक विकास कम करना, निर्धनता उन्मूलन या आय की वृद्धि या भूखों को भोजन देना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा निर्धनता उन्मूलन। प्रश्न क्रमांक अगला है सैतालीस है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? कौन सा कथन आपका सत्य है? प्राकृतिक आपदाओं में वृद्धि हो रही है, गरीबों की संख्या पहले से कम नहीं हुई है, भूखे लोगों की संख्या में बेतहाशा वृद्धि हो रही है और डी है सभी देशों में प्रति व्यक्ति आय पहले से दोगुनी हो गई है। इसका सही आंसर हो जाएगा भूखे लोगों की समस्या में बेतहाशा वृद्धि हो रही है। सी सही आंसर हमने पढ़ा था अभी यार। प्रश्न क्रमांक अगला है अड़तालीस, निम्नलिखित में से कौन सी प्रमुख पर्यावरणीय समस्या है? पर्यावरणीय समस्या कौन सी? जलवायु परिवर्तन की, प्राकृतिक आपदा की है, जैव विविधता की कमी की है या फिर उपयुक्त सभी हैं। तो इसमें आ जाएगा डी वाला, उपयुक्त सभी समस्याएं हैं। प्रश्न क्रमांक उनचास है, प्राकृतिक संसाधनों का क्षरण का अर्थ होता है। प्राकृतिक संसाधनों का क्षरणीय होना, प्राकृतिक संसाधनों का सड़ जाना, प्राकृतिक संसाधनों में कमी होना या प्राकृतिक संसाधनों में कोई वृद्धि न होना। प्रश्न क्रमांक उनचास का है आपका सी वाला, प्राकृतिक संसाधनों में कमी होना, बी वाला, सी वाला सही आंसर हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक लास्ट और पचासवां देखते हैं। किन देशों में लोगों लोगों की आवश्यकताएं बढ़ रही हैं? मध्यम आय वाले देशों में, निर्धन देशों में और निम्न आय वाले देशों में, ठीक है ना, या फिर उपयुक्त, सॉरी उपयुक्त सभी। तो आपका इसका सही आंसर हो जाएगा पचास वाले का ए वाला, मध्यम आय वाले देशों में, ये सही आंसर है। ऐसे ही वीडियो प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को, ठीक है ना, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you for watching video.